हेलो दोस्तो एविल एनिगमा में आपका स्वागत है दोस्तो आज हम आपको इंडिया की हांटेड जगा की सेर कराएंगे जिसमें आप लोगों के रॉंग्टे खड़े हो जाएंगे वो जगा मिस्चीरियस भी है और हांटेड भी चलिए दोस्तो शुरू करते हैं आज की राउन हिल ओफ करसंग पच्चिम मंगाल में स्थे करसंग छोटा और खुबसूरत हिल स्टेशन है यह जगा न्यू तो बहुत खुबसूरत है लेकिन यहां से कुछ ही दूर एक जगा है डाउन हिल जिसके कारण यह जगा टॉप हांटेड जगाओं में आती है यह फेमस है मर्डर और भूत के लिए यहां के लोगों की माने तो यहां विक्टोरिया हाइज स्कूल है जिसमें एक दो नहीं बलकि बहुत सारे भूत है इसी के कारण यहां पर आसपास के लोगों को मर्मरिंग की आवाज सुनाई देती है खुसपुजाहट की आवाजे आती है सरकटा बच्चा स्कूल के अंदर डाउन हिल में सडकों में घूमता नजर आता है यहां के आसपास के लोगों का मानना है कि अगर किसी को वो सरकटा बच्चा देख जाता है तो वह इंसान दिरे दिरे डिप्रेशन का शिकार हो जाता है क्योंकि वह बच्चा उसे हर जगा और दो या तीन दिन में उस इंसान की मौत हो जाती है जिसने उस सरकटे बच्चे को देखा होता है यह जगा संसान है जब डाउन हिल में मौसम बहुत अच्छा होता है तब यहां ट्यूरिस लोग आते हैं ट्यूरिस लोग डाउन हिल जाना पसंद करते हैं क्योंकि वो महां जाते हैं तो उन्हें ऐसा लगता है कि कोई उनका पीछा करना है उन्हें बहुत सारे पैरों की आवास सुनाई देती है शुरुवाती तोर पर तो यह जगा बहुत सारे कपल से भरी रहती थी क्योंकि यह बहुत रोमेंटिक प्लेस है लेकिन दिरे दिरे यहां पर आना बंद हो गया क्योंकि यहां पर जो जो सरकटे बंदे को देखता था वो मर जाता था दोस्तो इस मिस्टीरियस प्लेस से परदा तो उठा नहीं है अभी तक लेकिन यहां के कई लोगों की कहानियां बड़ी प्रचलित हैं वो जानते हैं कि यह सरकटा बच्चा कौन है और य कि इतनी सारी आत्माएं कहां से आई है यहां के स्थानी लोगों का मानना है कि यह एक सुन्दर जगा तो है ही साथ में यह एक सुन्दर हिल स्टीशन है जिसके कारण यहां पर टूरिस्ट के अट्रेक्शन हमेशा बनी रहती थी 1990 के बाद यह अट्रेक्शन थोड़ी कम हो गई क्योंकि 1990 के बाद से यहां एक कहानी फेमस हो गई सरकटे बच्चे की आज की डेट में डाउन हिल थोड़ा जंगल सा बन रखा है जिसके बीच में रास्ते बना रखे हैं लेकिन 1990 से पहले यह बहुत सुन्दर एक गार्डन हुआ करता था गार्डन होने के कारण यहां अक्सर लोग सुबह शाम राउंड जरूर मारते थे और टूरिस्ट की अट्रेक्शन तो हमेशा फोटोस खीचने में लगी रहती थी लेकिन उसके साथ साथ यहां पर चोरों का अड़ा भी बना हुआ था जिसमें अक्सर चोर रात को आकर यहां दारू पीते थे और जो भी पूरे दिन उन्होंने किया वो बाते डिसकस करते थे 1990 में डाउन हिल में क्रिसमस इव चल रहा था तभी रात के 12 बजे महाँ पर एक परिवार घुम रहा था उस परिवार ने चोरों की बात सुन ली और पुलिस में कम्ब्लेंट करने की सोची तभी चोरों ने उस परिवार को देख लिया और उस परिवार के एक-एक सदस्य को मार दिया उस परिवार में टोटल चार सदस्य थे एक हस्बंट वाइफ एक लड़की और एक लड़का बچचा किसी तरह बच गया और वो मा से बकता बकता विक्टोरिया स्कूल के पास पहुँच गया तब ही एक चोड ने पीछा करते करते उस बच्चे को मार दिया और उस बच्चे को इस तरह मारा कि उसकी गर्दन धड़ से अलक हो गई चोरों ने उस परिवार को मार कर सारा समान लूट लिया और मही से फैसला किया कि अब वो लोग मार कर पैसा लूटा करेंगे वहां के लोगों की माने तो वो सरकटा बच्चा यही है और वो परिवार भी मही है डाउन हिल में ऐसे पता नहीं कितने पडिवारों को उन चोरों ने मारा जिसके कारण अब वह सब लोग आत्मा बन कर उस डाउन हिल में बटग रहे हैं और वो बच्चा विक्टोरिया के आसपास अपना सरकटा धड़ लेके घुम रहा है दोस्तों आपका क्या ख्याल है इस जगा के बारे में क्या आप लोग जाओगे घुमने डाउन हिल में हमें कमेट में ज़रूर बताएं और भी मिस्चिरियस वीडियोस के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल सके हमारी वीडियोस की सबसे पहले